हेलो स्टुड़ान गुड मोर्निंग टोड़ी वी विल लान मैच्स स्टान्डर थार्ड चेप्टर नमबर टू फ़न वीट नमबर्स फ़न वीट नमबर्स में हमने लास्ट टेक्स्ट बुक कंप्लेट कर दी थी उसके बाद हम देखने वाले वर्क बुक क्या देखेंगे व 22 पेज नमबर 22 पर क्या लिखा है क्वेशन नमबर वान आंसर दा फॉलोविंग वेशन ऑन दा बेजिस ओफ दो पिक्चर के पिक्चर दी गई है वैसे हमें उसका बेजिस क्वेशन हमें कंप्लेट करना है उसमें फर्स्ट क्या दिया गया है कि वू कलेक्टेट दा है किसी सबसे ज्यान अधा स्थेम्ट कर दिया ले लिया है और आďको क् wines स्मेहा यहां पर दिखके है आपको स्नेहा उसके पास 48 सबसे ज्यादा है फूं क्कॉन समेहा शने हाने 48 सेइट कलेक्ट आभी आ пос Reiser का क्लेक्ट कर लिया है तो किस मम दिखेंगा this therefore यहां पे के पास 4000 लिखान,"ो कि फोड़ी एट." suek, कि लिखा है कि फूं कने के लुसिट सिट से लॉएस्ट सिट वह किसने लिया है किसने काउंट किया है तो कि जी लॉब से लोवेस्ट सिट से false लॉएस्ट सिट यान इकि सबसे कम सीट से तो कितने है उसके पास 25 26 तो 26 किस के पास जीनल के पास जीनल 26 उसके बाइद question number 3 what is the total number of seed with जीनल and sneha क्या में क्या करना है total numbers find करना है जीनल and sneha का तो जीनल and sneha का total number find करेंगे तो 48 प्लस 26 टोटल कितने हुए 8 प्लस 6 14 1 4 प्लस 1 5 5 प्लस 2 7 तो उसमें कितने है 74 उसके बाद 4 में क्या लिखा है what is the total number of seed with मिनल and नमिट तो मिनल के कितने है मिनल के 42 है and उसके बाद जिन नमिट के कितने है नमिट के पास कितने है 44 है तो कितने हुए total यहां पर 4 प्लस 2 6 4 प्लस 4 8 तो कितने हुए 86, फिफ्ट नंबर में क्या बोला है, how many more seed do Sunil have compared to Junal, के Sunil के 5 कितने है और Junal के 5 कितने है, तो पहले हम देखेंगे, Sunil के 5 कितने है, 39 है, और Junal के 5 कितने है, 26 है, तो Sunil के ज्यादा है, Junal से, तो कितने ज्यादा है, तो कितने ज्यादा के लिए हम क्या करेंगे, 39 में से 26 कट करेंगे, यानि कि subtract करेंगे, यानि कि differentiation करेंगे, तो हमें पता चल जाएगा कितने ज्यादा है, तो 9 में से 6 कट 3, 3 में से 2 कट 1, तो यहाँ पे हमारा 13 अंसर आया है, तो Sunil का 13 seeds ज्यादा है तो अब उसके बाद एक्वेशन अबर 6, how many less seeds do namit how compared to snaha कि कितने less than है तो नमीत के कितने है 44 है तो उसके बाद snaha के कितने है 48 है तो 44 और 48, 44 के बाद 45, 46, 47, 48 तो कितने seeds ज्यादा है 4 seeds ज्यादा है 7, how many more seeds do general need to have 30 seeds के कितने है तो कि जो general है उसके पास कितने seeds यानि कि 30 में कितने ज्यादा चाहिए तो 30 का general के कितने है अभी general के पास 26 है तो 26 में हमें 30 लाने के लिए कितने चाहिए तो कि 26 के बाद 27, 28, 29 and 30 तो 30 लाने के लिए हमें कितने seeds चाहिए 4 seeds चाहिए 8 number के question में क्या लिखा है how many more seeds do you need to have 50 seeds के नमीद के पास अभी कितने seeds है 44 है 44 में 50 seeds लाने के लिए हमें कितने seeds चाहिए तो 44 तो अभी नमीद के पास ही तो 50 करना है तो उसके लिए हमें कितने seeds चाहिए तो 44 के बाद 45, 46, 47, 48, 49 and 50 तो कितने हुए 6, कितने seeds हुए 6 seeds हुए उसके बाद 9 number का how many children have more than 40 seeds के कितने children ऐसे है के जिसके 40 से ज्यादा seeds है तो 40 से ज्यादा seeds वाले कितने बच्चे हैं तो कि मीनल उसके बाद स्नेहा and नमीद और कितने children हुए टोटल 3 children हुए तो यहाँ पर लिखेंगे 3 children उसके बाद 10 question में after collecting the total seeds with nummy dance नहा how many more seeds do they need to make it 100 तो कि कितने है तो पहले तो हमेरे क्या लिखा था कि nummy dance नहा तो nummy dance नहा के कितने seeds हुए total तो कि nummy के कितने है अभी nummy के 44 है and नहा के कितने है 48 है तो उसके total कितने हुए 8 plus 4 12 1 carry 4 plus 4 8 and 1 9 तो इतने total हुए बट हमें क्या चाहिए 100 चाहिए तो 100 लाने के लिए कितने seeds चाहिए तो यहाँ पर हम 8 seed add करेंगे तो 100 हो जाएगा तो कि yes तो हमारे कितने seeds चाहिए अभी 8 seeds चाहिए तो कितने after collecting the total seed with nummy and how many more seeds do they need to make it hundreds तो 100 seed लाने के लिए हमें 8 seed चाहिए question number 2 question number 2 में क्या लिखा है के in the test cricket match between India and Pakistan इंडिया पाकिस्तन के between क्या है test wickets है match run made by Indian batsman and their first inning are given below के first inning है वो हमने दिया गया है हमें write the answer the question on the basis of it के player's name क्या है वीराट, Shikhar, Rohit, Suresh and Dhoni तो वीराट के कितने runs है 96, Shikhar के 90, Rohit के 89 and Suresh के 38, Dhoni के 47 है तो वीराट के 96 है तो 96 में hundreds यानि की hundreds लाने के लिए हमें कितने चाहिए है तो कि 4 run चाहिए है यानि कि हम equation answer 1 to 10 दिया गया कि आए वह हम next time देखेंगे